दोस्तों, government एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल preparationadda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल preparationadda में। चलिए स्टार्ट करते हैं Lucent का चैप्टर नंबर 16 है करंट इलेक्ट्रिसिटी। हम करंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है, मज़ा आने वाला है इस चैप्टर के अंदर भी आपको। चलिए स्टार्ट करते हैं। electric current की, electric current किसको कहते हैं? तो electric current कहते किसको हैं, सबसे पहले ये जानेंगे कि electric current क्या है। तो करंट, करंट देखिए किसी भी चीज़ का करंट हो सकता है, करंट हो सकता है वाटर का भी करंट हो सकता है। करंट का मतलब होता है एक फ्लो किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, जो कि स्ट्रीम लाइन है, एक रेखीय है, एक लाइन में है करंट, तो करंट उसी को बोलते हैं। अब यहाँ इलेक्ट्रिक मतलब electric current, इलेक्ट्रिक मतलब जिसका, जिसके पास चार्ज हो, तो इसका मतलब हम ऐसा देखने वाले हैं करंट को जिसके पास चार्ज है और एक स्ट्रीम लाइन में फ्लो हो रहा है। सपोज that अगर इलेक्ट्रॉनों के एक इस तरह से लगा दिया जाए ऑर्डर से, तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा करंट, तो इसको कहेंगे करंट। तो जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं तो इसको क्या कहेंगे, करंट। अब इलेक्ट्रॉन के पास क्या होता है, इलेक्ट्रॉनों के पास होता है चार्ज, है ना, इलेक्ट्रॉनों का अपना चार्ज होता है जो होता है कूलाम में। तो जब चार्ज फ्लो करता है किसी एक पार्ट से, किसी एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, या फिर यूँ कहें कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस को फ्लो करता है पर यूनिट टाइम में, जितना चार्ज फ्लो करता है वो कहलाता है electric current. तो इसको मैथमेटिकली डिफाइन करेंगे, आई बराबर होता है क्यू अपॉन टी। तो यूनिट टाइम में, यूनिट टाइम में जितना चार्ज फ्लो करता है उसको बोलते हैं electric current. और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब स्केलर क्वांटिटी है, देखो करंट की डायरेक्शन भी होती है, इसका मैग्नीट्यूड भी होता है, तब भी ये स्केलर क्वांटिटी है। वो इसलिए है क्योंकि ये वेक्टर के ट्रायंगल लॉ को फॉलो नहीं करता है और इसका ऐसा यूनिट है एम्पियर। ठीक है, तो एक एम्पियर किसके बराबर होता है, एक एम्पियर होता है, अगर एक एम्पियर करंट की बात करते हैं हम, तो किसी भी कंडक्टर के अंदर एक एम्पियर करंट तब बताई जाती है जब एक सेकंड में 6.25 into ten to the power eighteen electrons एक सिरे से एंटर होकर दूसरे सिरे में निकलते हैं। एक सेकंड के अंदर इतने इलेक्ट्रॉन एंटर होने चाहिए और इतने ही इलेक्ट्रॉन निकलने चाहिए, तब जाकर ये कहा जाता है कि इसके अंदर जो करंट फ्लो हो रही है वो हो रही है एक एम्पियर की। ठीक है, अब आता है अगला टॉपिक resistance. तो इस करंट के फ्लो में किसी भी तरह की रुकावट वो कहलाएगी resistance. तो अपोजिशन, किसी भी तरह का अपोजिशन करंट के फ्लो होने की, अ, फ्लो होने के डायरेक्शन में या करंट के फ्लो होने में किसी भी तरह का resistance ही कहलाता है, और किसी भी तरह की रुकावट ही कहलाती है resistance, है ना। इसका जो यूनिट होता है, ऐसा यूनिट वो ओम होता है।
अब ओम देखते हैं, ohm's law क्या है। तो ohm's law क्या है, फिजिकल कंडीशन को किसी भी वायर की या किसी भी मटेरियल की, अब फिजिकल कंडीशन क्या होती है, उसका खुद का टेम्परेचर, उसकी इंटेंसिटी ऑफ लाइट, है ना, एक्सेट्रा, उसका वॉल्यूम, उसका प्रेशर, सब कुछ ये होती है फिजिकल क्वांटिटी। जब किसी भी मटेरियल की फिजिकल क्वांटिटी को अनचेंज्ड रहने दे, मतलब किसी भी तरह का कोई चेंजेस ना आने दे, तब उस मटेरियल के अंदर फ्लो होने वाला electric current डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पोटेंशियल डिफरेंस के। तो V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, वी जो है पोटेंशियल डिफरेंस है, तो I directly proportional to potential difference के। इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाकर एक, एक कांस्टेंट लिया गया है जिसको आर बोलते हैं, जो उस टेम्परेचर, उस प्रेशर या फिर उस फिजिकल कंडीशन पर उस मटेरियल का resistance है। अब देखिए फिजिकल कंडीशन क्यों बोली जा रही है, क्योंकि ये फिजिकल कंडीशन चेंज हो जाती है, टेम्परेचर चेंज हो जाता है, प्रेशर चेंज हो जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ें जब बदल जाती हैं तो उसके साथ साथ करंट की वैल्यू भी चेंज हो जाती है। आपने देखा होगा अगर आपके पास कोल्ड वायर है, है ना, कोल्ड मेटल का वायर, तो उसके अंदर से करंट अच्छे से फ्लो होती है। अगर वो वायर हीट कर जाता है तो उसके अंदर से करंट का फ्लो होना थोड़ा बहुत रुक जाता है, मतलब उतने अच्छे से करंट फ्लो नहीं हो पाती जितने अच्छे से पहले हो रही थी। अच्छा, ऐसा क्यों होता है, टेम्परेचर बढ़ने पर करंट क्यों घट जाती है? अब देखिए जो इसके अंदर एटम्स हैं, है ना, जो इसके अंदर मॉलिक्यूल्स हैं, एटम्स हैं, उनके न्यूक्लियस सब यहाँ बॉन्डेड रहते हैं। अब जब टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो ये एटम्स जो हैं इनके वाइब्रेशंस बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे। जब वाइब्रेशंस बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे तो जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन पास होने वाले थे उनकी जो इफेक्टिव कोलिजन है इन एटम से बढ़ जाएगी। जब इन एटम से इलेक्ट्रॉन टकराने शुरू हो जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन इतनी अच्छे से पास आउट नहीं हो पाएंगे। जब इलेक्ट्रॉन अच्छे से पास नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब क्या, करंट की वैल्यू कम हो जाएगी। करंट कहते किसको है, इलेक्ट्रॉनों के फ्लो को तो करंट बोलते हैं। जब इलेक्ट्रॉन ही फ्लो नहीं हो पाएंगे तो करंट कहाँ से बहेगी। तो इसका मतलब टेम्परेचर चेंज ना होने दे, इसलिए ohm's law के अंदर ये कंडीशन रखी गई है कि किसी भी तरह का कोई फिजिकल, है ना, फिजिकल चेंजेस नहीं आने चाहिए, फिजिकल कंडीशन जितनी भी है वो अनचेंज रहनी चाहिए। तब इस कंडीशन में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, है ना, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के। और इन प्रोपोर्शनैलिटी को हटाकर हमने एक resistance वाला हमने कांस्टेंट लगा दिया जो कि उस मटेरियल का resistance कहलाएगा। इसका यूनिट क्या होता है resistance का? Resistance का यूनिट होता है ओम। Resistance का यूनिट होता है ओम, और वोल्टेज का यूनिट होता है वोल्ट, और करंट का यूनिट होता है एम्पियर। अब आता है ohmic resistance. तो ohmic resistance कुछ नहीं, ohmic resistance उनको बोलते हैं जो ओम के लॉ को फॉलो करते हैं, और non ohmic resistance उनको कहते हैं जो ओम के लॉ को फॉलो नहीं करते। इनके एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं, जैसे, जैसे कि मैंगनाइन वायर जो होता है वो फॉलो करता है, ohmic resistance कहलाता है। जबकि जबकि यहाँ पर इसका एग्जांपल दे रखा कि diode valve resistance of triode valve जो है ये non ohmic resistance है, ओम के नियम को फॉलो नहीं करते। अब आता है conductance. अब देखिए जितना resistance कम होगा किसी मटेरियल का तो ये कहा जाएगा कि उसकी कंडक्टिविटी ज़्यादा हाई फाई है, या फिर ये कहा जाएगा कि उसकी conductance ज़्यादा है। तो इसका मतलब resistance का अगर रेसिप्रोकल कर दिया जाए तो उसको conductance बोलते हैं। resistance को आर से डिनोट करते हैं तो इसका रेसिप्रोकल होता है जी। तो जी बराबर कितना हो जाएगा वन अपॉन आर. आर क्या है resistance है, जी क्या है conductance है। तो conductance का जो यूनिट होता है वो आर का उल्टा होता है। तो आर का यूनिट कितना होता है ओम। तो ओम को जब ओ ओम लिखोगे, ओ एच एम, जब ओ एच एम लिखोगे, ओ एच एम, इसको रफ कर देता हूँ, ठीक से नहीं बना। ओ एच एम जब लिखोगे और जब इसका इन्वर्स लगाओगे मतलब उल्टा, तो ये हो जाएगा एम एच ओ, मतलब एम पहले आ जाएगा फिर एच फिर ओ, मोहो। तो conductance का यूनिट होता है मोहो, इसको पर ओम भी बोलते हैं, पर ओम, इसका ओम का सिंबल ये है, पर ओम भी बोलते हैं। और इन दोनों की जगह ये भी कहते हैं सीमन, क्या बोल देते हैं सीमन। तो इसका यूनिट सीमन भी है। तो ऐसा यूनिट इसका क्या हो जाएगा, ऐसा यूनिट मोहो इनवर्स, ओम इनवर्स, या फिर मोहो, या फिर इसको कहते हैं सीमन या मोहो। देखो ये लिखा हुआ मोहो, मोहो एम एच ओ, मोहो, सीमन और ओम इनवर्स, ये सब के सब conductance के यूनिट हैं। अब देख लेते हैं resistance किस तरह से एरिया पर डिपेंड करता है, resistance, resistance किस तरह से लेंथ पर डिपेंड करता। तो अगर किसी वायर की लेंथ बहुत ज़्यादा होगी तो देखिए उसका resistance बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं कुछ ना कुछ तो रुकावट बढ़ेगी ही, जाहिर सी बात है। जब इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं और वायर बहुत लंबी है तो उसमें कुछ ना कुछ रुकावट बढ़ेगी। तो इसका मतलब resistance जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, एल के। जितना ज़्यादा लेंथ होगा उतना ज़्यादा resistance होगा। अब देखिए जितना ज़्यादा एरिया होगा, जितना बड़ा एरिया होगा तो क्या resistance बढ़ेगा एरिया बढ़ाने से घटेगा? तो जवाब है जब एरिया बढ़ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन फ्लो होने में आसानी हो जाएगी। तो एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ, एरिया ज़्यादा तो resistance कम, तो इसका मतलब ये एक दूसरे के उल्टे हैं तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गए। तो इन दोनों को मिला के ये लिख दिया गया है कि resistance जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के और resistance जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है एरिया के। तो इन दोनों को हटाकर, इन दोनों के साथ साथ प्रोपोर्शनैलिटी को हटाकर एक, एक, एक यहाँ पर कांस्टेंट यूज किया गया है जिसको बोलते हैं रो। ये है रो, और ये इस, इस रो का यहाँ पर एक नाम दिया गया है जिसको बोलते हैं, अ, specific resistance. ये होता है specific resistance. तो ये resistance जो है specific resistance, resistance के डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है। तो आर इज इक्वल टू हो गया rho L upon रे, रो एल अपॉन ए। अगर यहाँ से रो की वैल्यू निकाली जाए तो ये हो जाएगा आर ए अपॉन एल, राल राल आर ए अपॉन एल। तो रो ये होता है specific resistance होता है। अब आगे देख लेते हैं।
जैसे कि हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि specific resistance, तो specific resistance रो होता है जिसका फॉर्मूला निकल के आया था आर ए अपॉन एल। अब इसका निकल के आया R A upon L specific resistance का। अब इसका यूनिट क्या हो जाएगा, देखो आर का तो होता है ओम, और यहाँ एरिया में क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर, और नीचे क्या मीटर, तो एक मीटर से मीटर स्क्वायर का मीटर कट जाएगा तो ऊपर आ जाएगा मीटर। तो ओम मीटर जो होता है वो होता है specific resistance का यूनिट, ठीक है। specific resistance का यूनिट क्या होता है, ओम मीटर, जो कि इसका एक ऐसा ही यूनिट है। तो specific resistance हो गया। specific resistance जो होता है खुद का मटेरियल का अपनी खुद की प्रॉपर्टी होती है, मटेरियल का अपना गुण होता है, हर मटेरियल के लिए अलग अलग होता है, किसी एक मटेरियल के लिए ये फिक्स होता है, ये किसी चीज़ पर डिपेंड नहीं करता, ये मटेरियल की खुद की प्रॉपर्टी है। अब जिस तरह से resistance था उस तरह से conductance आया, अब आया specific resistance, तो specific conductance भी आएगी। तो specific conductance जिसको कंडक्टिविटी भी बोलते हैं, जिसको कंडक्टिविटी भी बोलते हैं, तो कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, specific resistance का उल्टा हो जाएगी। तो specific resistance का उल्टा कर दीजिए, ये हो जाएगी कंडक्टि कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी आपको समझ आएगा कंडक्टिविटी क्या होती है, तो ये specific resistance का ही उल्टा होती है कंडक्टिविटी। तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, अब देखिए specific resistance का था ओम मीटर, तो इसका हो जाएगा मोहो और मीटर इनवर्स, या सीमेन, ये सीमेन पर मीटर, तो सीमेन पर मीटर भी बोलते हैं specific conductance को, जिसको कंडक्टिविटी भी कहते हैं। अब आता है कॉम्बिनेशन ऑफ resistance. तो resistance पहली बात तो हम समझ चुके हैं कि resistance एक तरह की रुकावट होती है, एक तरह की बाउंडेशन होती है, या फिर इलेक्ट्रॉनों के फ्लो होने में किसी तरह का कोई रुकावट हो तो वो resistance है। तो अब resistance को हम दो तरह से जोड़ सकते हैं, एक होता है उसका series combination और एक होता है parallel combination. तो series combination किसे कहते हैं, जब एक resistance, देखो ये resistance का जो है ना रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका, सपोज दैट एक resistance ये है, एक resistance के जो एक साइड है उसको दूसरे resistance के फर्स्ट टर्मिनल से जोड़ देंगे, इसी तरह से तीसरे resistance को दूसरे resistance के लास्ट वाले टर्मिनल से जोड़ देंगे। तो इस तरह से जो बनता है ये आर टू ये आर थ्री, इस तरह से जो बनता है ये हो गया सिरा ए, ये हो गया बी। इस तरह से हमने R one R two R three को एक सीरीज में जोड़ दिया। जब इनको सीरीज में ऐड करते हैं तो ये कहलाता है series combination, है ना, इसको कहते हैं series combination. अब देखिए series combination में मतलब क्या है, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से फ्लो होना स्टार्ट करेगा तो उसे यहाँ रुकावट फील होगी, फिर यहाँ रुकावट फील होगी, फिर यहाँ रुकावट लगेगी। तो इसका मतलब रुकावट लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो इसका मतलब सीरीज के अंदर जो होता है ना वो रुकावट लगातार जुड़ जाती है, लगातार बढ़ जाती है। इसका मतलब सीरीज के अंदर resistance बढ़ जाता है, ठीक है। तो इसे series combination का ये आ गया। अगर वही बात की जाए parallel combination की, तो parallel combination क्या होता है, सपोज दैट मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ, ये टर्मिनल ए है और ये टर्मिनल क्या है, बी है। तो ये resistance हो गया आर वन और ये resistance हो गया आर टू, तो ये है आर वन और ये है आर टू।
तो आर वन आर टू एक दूसरे के साथ पैरेलल में लगे हुए हैं। पता कैसे लगा? पता ऐसे लगा कि आर वन के जो दोनों टर्मिनल थे वो इंडिविजुअली आर टू के दोनों टर्मिनल से सेम वे में अटैच हुए हुए थे। देखिए दोनों टर्मिनल एक साथ अटैच हुए हुए हैं ना, तो ऐसा तो नहीं है ना कि पहले वाले के दूसरे वाले टर्मिनल पे, पहले वाले के दूसरे वाले टर्मिनल पे दूसरे वाले resistance का पहला टर्मिनल अटैच है, ऐसा तो नहीं है ना, दोनों के सिरे एक दूसरे के साथ अटैच है। इस तरह की वायरिंग घर में यूज होती है। तो इस तरह की कॉम्बिनेशन को बोलते हैं parallel combination. तो parallel combination में होता क्या है, parallel combination में यहाँ पर आर आएगा। Parallel combination में क्या होता है, जो इक्विवेलेंट resistance होता है ना, वो इंडिविजुअल resistance के रेसिप्रोकल के सम के बराबर होता है। तो ये हो जाएगा one upon R one plus R two plus R three plus dot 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 dot, इस तरह से ये हो जाएगा। One upon R is equal to हो जाएगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, इसी तरह से ये बढ़ता चला जाएगा। तो ये होता है parallel combination. अब आती है electric power. Electric power क्या होती है? तो the rate at which the electrical energy is consume in a circuit is called electrical power. तो electric power उसको बोलते हैं जब किसी भी सर्किट के अंदर electric energy per unit time में कितनी कंज्यूम हो रही है उसको बोलते हैं पावर। तो पी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन टी। तो electric power का भी यही फॉर्मूला होता है, P is equal to W upon T. Per unit time में जितनी एनर्जी कंज्यूम हो रही है वो कहलाती है electric power. इसको वाट में बोलते हैं। तो ये काय में आती है यूनिट इसकी, वाट में, है ना। तो एक वाट जो होता है, अगर एक वाट की बात की जाएगी तो वो एक जूल के बराबर होता है। तो किलोवाट घंटा जो है, kilowatt hour, अगर बात करें kilowatt hour की तो kilowatt hour देखो यहाँ से निकलेगा, W is equal to P into T, W is equal to P into T होता है। तो यहाँ से निकालेंगे W is equal to P into T, तो पी का आएगा वाट का है और टी किसका, आवर का। तो जब वाट वाले टर्म की आवर वाले टर्म से मल्टीप्लाई हो जाएगी तो ये एनर्जी का यूनिट दे देगा। तो इसका मतलब kilowatt hour जो है वो एनर्जी का यूनिट है। इसका आगे लिखा हुआ भी है, it is the unit of energy and it is equal to the energy consume in the circuit at the rate of one kilowatt for one hour. एक घंटे में, एक घंटे में एक किलोवाट एनर्जी कंज्यूम होती है। तो ये कहलाता है वन किलोवाट। तो एक किलोवाट को अगर आप जूल में कन्वर्ट करना चाहोगे तो जूल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले इसको रफ कर देता हूँ, इसको रफ कर देता हूँ। तो देखिए आपको एक किलोवाट को ये रिलेशन लानी है कहाँ से आया, तो आपको रटना नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वन किलोवाट। तो ये एक किलोवाट का मतलब क्या हो गया, इसको फिर से रफ कर दो। एक किलोवाट का मतलब कितना हो गया, एक हजार वाट इंटू एक घंटा। एक घंटे में कितने सेकंड होते हैं, छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। अब देखिए यहाँ पर पावर कितनी हो गई, जीरो कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो हो गया, तो three point six, three point six, point नहीं लग रहा है इससे, क्या हो गया इसको three point six into ten to the power कितना होगा फाइव, और three point six into ten to power six हो जाएगा ये, क्योंकि पॉइंट के रूप में लिख दिया मैंने three point six into ten to the power क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। तो देखिए वही तो लिखा हुआ है यहाँ पर। तो एक किलो वाट को आप जूल में कन्वर्ट करोगे तो three point six into ten to power six joule होते हैं, वो यहाँ से आता है निकल के। इसी तरह से kilowatt hour, इस kilowatt hour को आप इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, है ना। तो ये ट्रेड यूनिट है। जब आपका जो बिजली का बिल आता है वो kilowatt hour से आता है, तो बिजली के बिल की जो यूनिट होती है वो kilowatt hour से ही होती है। अब आता है एक एमी-, ammeter, एक होता है voltmeter. तो ammeter से आप पता लग रहा होगा कि ammeter जो होता है वो एम्पियर मेजर करने के लिए काम में आता है। वहीं अगर voltmeter की बात की जाए तो voltmeter वोल्टेज मेजर करने के लिए आता है। अगर आपका कोई सर्किट है, है ना, तो सर्किट के अंदर जो एम्पियर मीटर लगाते हैं वो सीरीज में लगाते हैं, है ना, सीरीज में लगाते हैं। अगर वहीं voltmeter की बात की जाए तो voltmeter को जो लगाया जाता है वो पैरेलल में लगाया जाता है। voltmeter को लगाया जाता है पैरेलल में, मतलब अगर एक, एक वायर ये जा रहा है और दूसरा वायर ये जा रहा है, पॉजिटिव नेगेटिव, तो इस तरह से पैरेलल में लगा देंगे voltmeter को। तो voltmeter is a device use to measure the potential difference between two points in a circuit. देखिए इस पॉइंट का इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस बताता है voltmeter, और एम्पियर मीटर ये बताता है कि electric current इस सिस्टम के अंदर कितनी फ्लो हो रही है, है ना। अब बात की जाए resistance of an ideal ammeter, तो आइडियल जो ammeter होते हैं उनका resistance जीरो होता है, लेकिन ऐसा ammeter आज तक बनाया नहीं गया जिसका resistance जीरो हो। और आइडियल resistance जो होता, ideal, uh, the resistance of an ideal voltmeter, तो आइडियल voltmeter का जो resistance होता है वो इनफाइनाइट होता है, लेकिन आइडियल आज तक बना नहीं है। तो ये दोनों ही पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइडियल, अगर आइडियल ammeter, ammeter की बात की जाएगी तो उसका जो, उसका जो resistance है ना वो जीरो होगा। ammeter का resistance ammeter सीरीज में लगाया जाता, ऐसे याद कीजिएगा, ammeter सीरीज में लगाया जाता तो उसका resistance जीरो होना चाहिए। तो आइडियल ammeter का resistance क्या होता है, जीरो होता है। वहीं अगर voltmeter की बात की जाए तो आइडियल voltmeter का resistance इनफाइनाइट होता है। ये आपको अच्छे से समझना है भाई। अब आता है electric fuse के बारे में। electric fuse क्या होते हैं? देखिए आपने देखा होगा कि घरों में जो होता है ना electric fuse लगाते हैं, वो इस तरह से लगे हुए होते हैं दो साइडों से, और यहाँ पर एक बहुत पतला सा वायर लगा देते हैं और इसको लगा देते हैं, इसको होल्ड कर देते हैं इसके स्विच में। तो ये क्या होता है, ये electric fuse क्यों लगाए जाते हैं? electric fuse इसलिए लगाए जाते हैं, अगर हमारे, हमारे वायर, मतलब सिस्टम पर लोड पड़ रहा है तो लोड पड़ेगा तो ये वायर ना पिघल जाता है, क्योंकि ये वायर बहुत पतली होती है और ये वायर के अंदर से करंट पास होती है और लोड पड़ता है तो ये वायर पिघल जाती है लोड की वजह से, ताकि हमारा पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो सेफ हो जाए। तो यहाँ से जैसे ये पिघल जाता है वैसे के वैसे ही हमारा सर्किट जो हो जाता है वो ओपन हो जाता है। जैसे ही सर्किट ओपन हो जाता है तो लाइट कट जाती है। तो ये इसलिए ही यूज़ करते हैं ताकि हमारा पूरा का पूरा सिस्टम या पूरा का पूरा सर्किट सेफ रहे। अगर ये नहीं होगा तो हमारे सर्किट के ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो सकते हैं जब लाइट तेज़ या कम होती है तो। तो electric fuse is a protective device used in a series with an electric appliances to save its from being damage due to high current. तो हाई करंट आने की वजह से उसको डैमेज से बचाता है और ये सीरीज में ही लगा जाते हैं हमेशा, ठीक है। It is a small conducting wire of alloy of copper, copper tin and lead के एलॉय से बनाया जाता है। कॉपर, कॉपर टिन और कॉपर टिन एंड लेड के एलॉय से बनाया जाता है इसको। किसको? जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो हमारे पास फ्यूज वायर है। अब pure fuse is made up of tin. जो प्योर फ्यूज वायर होता है वो टिन का बना हुआ होता है और ऐसे मटेरियल का बनाते हैं जिसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम हो ताकि एकदम से पिघल जाए। अब एक डिवाइस आती है galvanometer. galvanometer क्या होता है? Galvanometer is a device used to detect and measure electric current in a circuit. It measures electric current up to ten to the power minus six ampere. ये इलेक्ट्रिक galvanometer जो होता है किसी भी सिस्टम के अंदर electric current के मेजर को बताता है। साथ में एक काम और करता है, ये डायरेक्शन को भी बताता है कि करंट की डायरेक्शन किस दिशा में है, है ना, क्या उसकी डायरेक्शन है। अब देखिए ammeter की बात की रहे तो ammeter भी करंट को बता रहा था, लेकिन ammeter के अंदर एक खास बात ये थी कि वो, वो डायरेक्शन को नहीं बता रहा था। तो galvanometer के अंदर ये बात है कि वो डायरेक्शन को भी बता रहा है। अब देख लेते हैं shunt किसको बोलते हैं। shunt क्या होता है? shunt सपोज दैट अगर आपको ये दो वायर हैं, ये किसी मशीनरी से होकर आ रहे हैं, तो आप एक shunt के थ्रू, है ना, ये मशीन में से निकल कर आ रहा है, तो आप एक shunt के थ्रू एक छोटा सा तार ले लेते हैं और ये वाला मेन तार हो गया। तो ये तार जिसने बाईपास किया है इस तार को, ये तार तो मशीनों के अंदर घूम कर आ रहा था, लेकिन आपने यहाँ से कोई एक दूसरा वायर टच कर दिया तो ये कहलाएगा shunt. तो shunt is a wire of very small resistance, इसका resistance बहुत ही कम होता है। In simple words galvanometer is an instrument for detecting and measuring the small electric current, ठीक है। तो स्मॉल electric current मेजर करता है। अब देखिए इस shunt के थ्रू, पहले इसको मिटा देता हूँ, इस shunt के थ्रू हम galvanometer को चेंज कर सकते हैं। galvanometer को हम एज ए voltmeter भी बना सकते हैं और galvanometer को एज ए ammeter भी बना सकते हैं, सिर्फ shunt की मदद से। अब देखिए shunt की मदद से कैसे बना सकते हैं, ये तो पता चल गया कि हमें shunt क्या होता है। shunt, shunt जो होता है बहुत कम resistance वाला क्या होता है, एक वायर होता है। तो जब galvanometer can be converted into ammeter, तो galvanometer, galvanometer को ammeter में कन्वर्ट कर सकते हैं by connecting a shunt parallel to it.
तो galvanometer के पैरेलल में, सपोज दैट ये galvanometer है, इसके वायर ये है, तो इसके पैरेलल में आप ऐसा टच कर दीजिए एक shunt को, तो ये वायर जो होगा, कटुआ जो होगा, ये shunt होगा, है ना, तो इसको shunt बोलते हैं। तो ये shunt जो है, जो इस, इस एंड को इस एंड से जोड़ रहा है, देखिए ये, ये जो है एक तरह का शॉर्ट सर्किट नहीं कर दिया इसने। तो galvanometer को पैरेलल में जोड़ देते हैं क्योंकि इसका resistance क्या होता है, बहुत कम resistance होता है। इसको पैरेलल में ऐड कर देंगे तो अब ये galvanometer वर्क करेगा एज ए ammeter की तरह। अब देखिए, अब मैं इसको अगर सीरीज में ऐड कर दूं, है ना, जब एक galvanometer can be converted into voltmeter by connecting a very high resistance in series. इस galvanometer के अगर सीरीज में, इस galvanometer के सीरीज में बहुत ज़्यादा हाई resistance अगर ऐड कर दिया जाए तो ये अब galvanometer काम करेगा voltmeter की तरह। तो आप समझ गए होंगे, इसको voltmeter में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और ammeter में भी कन्वर्ट कर सकते हैं galvanometer को। अब एक नई यूनिट आती है जिसका नाम है transformer. तो transformer क्या होती है? transformer एक ऐसी यूनिट है, एक ऐसी डिवाइस है जो लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में और हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कम करने और बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है। इसलिए हमारे transformer दो तरह के होते हैं, एक होता है स्टेप अप transformer और दूसरे टाइप के होते हैं step down transformer. Step up transformer वो होते हैं जो कम वोल्टेज को, सपोज दैट 220 वोल्टेज को 440 वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो चार सौ चालीस वोल्ट को 220 वोल्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो जब हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने वाले transformer को बोलते हैं स्टेप डाउन transformer, और जो लो वोल्टेज से हाई वोल्टेज कन्वर्ट कर रहे हैं उसको बोलते हैं स्टेप अप transformer. तो ये जितने भी ट्रांसफार्मर, transformer होते हैं सारे के सारे ऑल्टरनेट करंट पर ही वर्क करते हैं। तो transformer is a device which convert low voltage AC into high voltage AC and high voltage AC into low voltage AC. It is based on electromagnetic induction. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर ये काम करता है transformer, and can be used only in case of alternating current. और इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ अल्टरनेट करंट ही यूज करते हैं। ऑल्टरनेट करंट, इसको ऑल्टरनेट करंट क्यों कहते हैं? क्योंकि ये ऑल्टरनेटली कभी हाई होता कभी लो होता, कभी हाई होता कभी लो होता, इसलिए इसको ऑल्टरनेट करंट कहते हैं। और transformer ऐसे करंट पर ही वर्क करता है। और transformer जो वर्क करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर वर्क करता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में आपको बता देता हूँ। सपोज दैट ये मेरे पास कोई कॉइल है और एक कॉइल ये है, ठीक है, इस कॉइल के अंदर करंट पास हो रहा है लगातार, तो इससे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड इसको कट कर रहा है, इस दूसरी वाले कॉइल को कट कर रहा है जो कि बिल्कुल फ्री है, तो क्या होगा, इसके अंदर भी पोटेंशियल डिफरेंस चेंज होगा, जैसे कि इस कॉइल के अंदर होगा।
जब पोटेंशियल डिफरेंस इसके अंदर चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा तो इसके अंदर करंट भी फ्लो होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये यही होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कि इसके अंदर करंट पास हो रहा था बेसिकली, इसके अंदर तो बिल्कुल फ्री था तो लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इसके अंदर भी हो गया क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड्स लाइन ने इसे काटना शुरू कर दिया और इसके अंदर भी करंट फ्लो होने लगा। तो देखिए इसके फ्लो तो इसके अंदर हो रहा था लेकिन होने इसके भी अंदर लगा। तो इस फिनोमेना को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जो कि transformer इसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर वर्क करता है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर कुछ देख लेते हैं एनर्जी कन्वर्टिंग डिवाइसेस को, जैसे कि एसी dynamo. तो एसी dynamo क्या करता है, इसको जनरेटर भी बोलते हैं। जो एसी dynamo होता क्या है, it is device use to convert mechanical energy. Mechanical energy कौन सी होती है, जब रोटेशन होता है व्हील के अंदर, है ना, जो ब्लेड्स होते हैं जब वो घूमते हैं तो उनके पास जो एनर्जी होती है वो होती है मैकेनिकल एनर्जी। जब मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने वाली यूनिट को बोलते हैं इलेक्ट्रिक dynamo या फिर AC dynamo. It works on the principle of electromagnetic induction. जो dynamo होता है ये भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर ही वर्क करता है। अगर अब बात की जाए electric motor की, तो ये डिवाइस वो है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करती है मैकेनिकल एनर्जी में। अब वो किस तरह से कन्वर्ट कर रही है, देखिए जब आप मोटर को स्टार्ट करोगे तो मोटर वर्क करना स्टार्ट करेगी, जैसे वर्क करेगी तो उसके अंदर इलेक्ट्रिकल एनर्जी है और उसके थ्रू जो है ब्लेड्स घूमने स्टार्ट हो गए, क्योंकि ब्लेड्स लगे हुए होते हैं ना मोटर से। अब देखिए ब्लेड्स घूम रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, आपने दी थी इलेक्ट्रिकल एनर्जी, लेकिन यहाँ से हवा मिलनी स्टार्ट हो गई, मतलब मैकेनिकल एनर्जी ही हो गई, मिल गई हमको। तो ये काम करती है मोटर। अब आता है microphone. तो microphone आप जानते ही अच्छे से, हमारे माइक होते ही लगे हुए microphone. तो microphone क्या कर, कर, करते हैं, तो microphone हमारी साउंड एनर्जी को, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं and works on the principle of electromagnetic induction. ये भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर ही वर्क करते हैं। अगर दूसरे शब्दों में बात की जाए तो microscope is an instrument for changing sound waves into electrical energy. अगर दूसरे शब्दों में बात की जाए तो ये microphone जितने भी होते हैं वो साउंड वेव्स को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, which may then be amplified, transmitted और रिकॉर्डेड। बाद में इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को आप एम्पलीफाइड भी कर सकते हैं। एम्पलीफाइड का मतलब क्या, उसके एम्पलीट्यूड को आप बढ़ा सकते हैं। अगर वेव इस, इस एम्पलीट्यूड की है तो एम्पलीफिकेशन के बाद इस एम्पलीट्यूड की भी हो सकती है, है ना। उसको ट्रांसमिट भी कर सकते हैं और उसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो ये रहता है microphone का काम। अब देख लेते हैं the current generated in the power station are alternating current. जितने भी पावर पावर स्टेशन होते हैं वहां पर जो करंट जनरेट की जाती है वो dynamo के थ्रू की जाती है, और dynamo वर्क करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर। जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर कोई चीज़ वर्क कर रही है तो इसका मतलब उसको ऑल्टरनेट करंट चाहिए ही चाहिए होगा। तो ऑल्टरनेट करंट चाहिए होगा तो इसका मतलब जितने भी पावर स्टेशन होते हैं वहां पर ऑल्टरनेट करंट होती है, है ना। तो वहां पर जो ऑल्टरनेट करंट आती है, ओके, वो होती है बाईस हज़ार वोल्ट की और इससे ज़्यादा की भी हो सकती है। जो ग्रिड सब स्टेशन होते हैं वो इसको transformer के थ्रू जो है बढ़ा भी देते हैं और कम भी कर सकते हैं। जैसे कि एक लाख बत्तीस हज़ार वोल्ट तक इसको क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं और इसको बढ़ा देते हैं। जैसे कि सपोज दैट आपको बहुत डिस्टेंस पर भेजनी है तो आपको वोल्टेज बढ़ाने पड़ते हैं, हैं to minimise loss of energy in long distance transmission. जो लंबी डिस्टेंस में आपको ट्रांसमिशन करना होता है तो वहाँ पर लॉसेस भी बहुत सारे होंगे वायर के अंदर, तो लॉसेस कम करने के लिए आपको इसको, इस वोल्टेज को बढ़ाना होता है। तो ये वोल्टेज बढ़ा करके एक जगह से दूसरी जगह तक हमें ट्रांसमिशन के लिए यूज़ करना पड़ता है, किसको, करंट को। तो इसके अंदर, इस वीडियो लेक्चर के अंदर फिलहाल इतना ही, क्योंकि इसके अंदर इतना ही दे रखा था चैप्टर के अंदर, मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया पॉइंट टू पॉइंट। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना कभी नहीं भूलें, और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, आप ही के लिए बनाया है, सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं कटता। Thank you so much.